Hello officers, welcome back to my channel CHO Findings. तो आज हम जानेंगे कि NCD Application पर जब भी आप किसी लाभार्थी को अपलोड करते हैं या उसकी एंट्री करते हैं, उसका सी बैक फॉर्म फिल करते हैं, एनसीडी स्क्रीनिंग करते हैं, उसके बाद अगर वो लाभार्थी हाइपरटेंशन या डायबिटीज का रोगी निकलता है तो उसको आपको अंडर ट्रीटमेंट NCD Application पर ही दिखाना होता है। अंडर ट्रीटमेंट की मैंने पहले एक दो वीडियो बना रखी है, आप ऊपर आई बटन पर जाकर चेक कर सकते हैं। उसके बाद अगर आपके पास कोई हाइपरटेंशन या डायबिटीज मेलाइटस का पेशेंट है जिसका इलाज आपके आरोग्य मंदिर से चल रहा है तो उसको आपको ऑन ट्रीटमेंट दिखाना है NCD Application पर। उसके बाद का क्या प्रोसेस होता है आज हम इस वीडियो में वही जानेंगे। ऑन ट्रीटमेंट के बाद उसका फॉलोअप करना होता है, हर सातवें दिन या हर पंद्रहवें दिन उसका फॉलोअप आपको करना है और जो फॉलोअप आप करेंगे उसको आपको रजिस्टर में भी एंट्री करनी है और NCD Application पर भी एंट्री करनी है। तो फॉलोअप की एंट्री आप कैसे करते हैं इस वीडियो में हम वही जानेंगे।
किसी भी पेशेंट का फॉलोअप ऐड करने के लिए सबसे पहले आपको NCD Application को ओपन करना है, डैशबोर्ड में जाना है और डैशबोर्ड में जाने के बाद आप अंडर ट्रीटमेंट में जाएंगे, क्योंकि आप उन्हीं मरीजों का फॉलोअप ऐड कर सकते हैं जिनका आपके एचडब्ल्यूसी से इलाज चल रहा है और जिनको आपने NCD Application पर अंडर ट्रीटमेंट दिखाया है। तो यहाँ तो यहाँ पर अंडर ट्रीटमेंट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको इनमें से एक पेशेंट सेलेक्ट कर लेना है जो आपके पास रेगुलरली फॉलोअप के लिए आता है। अब आपको देखना है कि वो मरीज हाइपरटेंशन का है या फिर शुगर का है, जिसके लिए भी आपने उसको अंडर ट्रीटमेंट दिखाया है या ऑन ट्रीटमेंट दिखाया है उसी को आप सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर आपको स्क्रॉल अप करना है। स्क्रॉल अप करने के बाद नीचे ऑप्शन है ऐड फॉलो अप का, यहाँ पर आपको क्लिक करना है और उसके बाद आपको यहाँ पर डेट सिलेक्ट करनी है। जिस दिन आपके पास वो पेशेंट फॉलोअप के लिए आएगा वो डेट आप सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर आपको क्वांटिटी डालनी है, कितने दिन की आप दवाई उसको देकर भेज रहे हैं वो आपको यहाँ पर क्वांटिटी डालनी है। अगर इसमें आपको एक और मेडिसिन ऐड करनी है तो यहाँ पर ऐड मेडिसिन का ऑप्शन भी है, यहाँ से आप ऐड कर सकते हैं और अगर आपको ऐड नहीं करनी है तो आप नहीं करेंगे। ऐड फोटो का मतलब है कि अगर उसके पास कोई प्रिस्क्रिप्शन है जो आपने पहले दिया था या डॉक्टर ने दिया था उसकी फ़ोटो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर आपको उसकी रीडिंग डालनी है। जो पेशेंट आपके पास फॉलोअप के लिए आता है उसका आपको बीपी शुगर दोनों चेक करने हैं और उसकी रीडिंग आपको उसमें डालनी है। इसके बाद आपको पेशेंट को एडवाइस देनी है कि आप एमओ से विजिट कराएं एक बार पीएचसी पर जाकर और उसके बाद आपको उसको डाइटरी इंस्ट्रक्शन देने हैं, लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन के इंस्ट्रक्शन आपको पेशेंट को देने हैं। यहाँ पर उससे पूछना है आप स्मोकिंग तो नहीं करते हैं, अल्कोहल तो नहीं लेते हैं, और उसको डाइटरी इंस्ट्रक्शन देने हैं और कि क्या-क्या नहीं खाना है, शुगर है, बीपी है, उसमें आपको उसको काउंसलिंग करनी है। उसके बाद उसको एक्सरसाइज के लिए बोलना है और यहाँ पर आपको सेव कर देना है। अब देखिए इस पेशेंट का फॉलोअप ऐड हो चुका है। अब इस फॉलोअप को आप कहाँ पर देखेंगे, आप वापस डैशबोर्ड में जाएंगे।
और यहाँ पर देखिए नीचे राइट साइड में सबसे नीचे आपको फॉलोअप कंप्लीटेड का ऑप्शन दिख रहा है। अब मेरे यहाँ पर चार पेशेंट दिखाई दे रहे हैं जिनका फॉलोअप हमारे सब सेंटर से चल रहा है। तो इसको आप देखेंगे, यहाँ पर देखिए ये जो हमने फॉलोअप ऐड किया था नीचे सबसे सबसे नीचे दिखाई दे रहा है। तो इसी तरह से आपको हर मरीज का follow up add करना है जिस, जो आपके एचडब्ल्यूसी से या आपके आयुष्मान आरोग्य मंदिर से दवाई खा रहा है। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को subscribe करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें ताकि न्यू वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। Thank you.